हेलो फ्रेंड्स आई यू वेदेन मेडिसन चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो क्या आप भी खांसी से परेशान हैं? अगर आप खांसी से परेशान हैं तो आज मैं आपको सूखी खांसी और गीली खांसी दौनों के इलाज के बारे में बताता हूँ दुनिया में कोई और चीज सूचती नहीं है सूखी खांसी का इलाज करना बहुत ही आसान है आज मैं आपको एक ऐसा घरिलू तरीका बताता हूँ जो कि सूखी खांसी को तुरंती ठीक कर देगा दोस्तों अगर आप बहुत साई दबाईयों का इस्तिमाल करके परेशान हो गये हैं तब भी आपके सूखी खांसी ठीक नहीं हुई है तो आज मैं आपको एक ऐसा प्राकृतिक तरीका बताता हूँ जो कि सूखी खांसी को दो दिनों के अंदर पूरी तरह से ठीक कर देगा इसके लिए आपको चाहिए हल्दी की जरूत पड़ेगी आपको चूसते हैं कुछ इस प्रकार से चूसना है आप देखोगे थोड़ी देर के अंदर ही सूखी खांसी से आपको बहुत ज़्यता फायदा मिलता है जब कभी आपको सूखी खांसी द्वारा उत्पन होती है तो आप दूसरी गोली या तीसरी गोली ऐसे करके आप इसका इस्तिमाल करें सिर्फ दो दिनों के अंदर ही सूखी खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है चलिए दूस्तों अब मैं आपको बताता हूँ गीली खांसी के इलाज के बारे में गीली खांसी जिसे बलगम वाली खांसी का आ जाता है बलगम वाली खांसी के अंदर चाती के अंदर कफ जमा हो जाता है जो की रिस रिस कर मुझे सारे बहार निकलता है इसमें बहुत सारे लक्षन होते हैं जैसे कि नाक का बंद हो जाना बुखार किसी अनुविती होना ऐसे कुछ लक्षन दिखाए देते हैं अगर आपको बल्गम गाली खासी पहुच जदा परिशान कर रही है तो आपको गवराना नहीं है सबसे पहले आपको मैं तरीका बता देता हूँ उस तरीके से अगर आप इस्तिमाल करोगे तो एक से दो दिन के अंदर ही बल्गम वाली खासी तुरंते ठीक हो जाती है इसके लिए दोस्तों आपको एक चम्मच अद्रक की रस की जरुत होगी आप थोड़ी सी मात्रा में अद्रक लें इसे कूट कर इसका रस निकाल लें एक चमच अदरक्य रसके अंदर एक से दो चमच सह्ध को मिला कर आपको चाड़ जाना है आपको या 2-3 बार दिन में इस्तिमाल करना है जैसे कि आप सुबह या दोबहर या शाम को इस्तिमाल करोगे दो से तिन दिनों के अंदर ही बल्गम वाली खांसी तुरंत ही ठीक हो जाती है यह एक सांदार उपाय है आप इन दो उपायों में से किसी एक उपाय को करकर अपनी खांसी को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं फ्रेंड्स यह थी हमारी आज की वीडियो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी है इसलिए दोस्तों आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्काइब करें बैल आइकन को जरूर दबाएं ताके न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन आप सभी को मिल सकें